आप जेके भाई मास्टर सन्नी चैनल में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम आपको बताएँगे शिक्षा मंत्री रमेश पोखरियाल ने JEE और NEET के एग्ज़ाम के बारे में क्या कहा और किस तारीख को होगा आपका JEE का और NEET का एग्ज़ाम। बड़ी खबर है, बड़ी घोषणा है। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। चलते हैं वीडियो की तरफ। परीक्षा की तारीखें JEE मेन और NEET के एग्ज़ाम घोषित। 18 से 23 जुलाई के बीच JEE मेन और 26 जुलाई की होगी NEET की परीक्षा। केंद्रीय शिक्षा मंत्री रमेश पोखरियाल निशंक ने लाइव संवाद वेबिनार के जरिए परीक्षा की नई तारीखों का ऐलान किया। अगस्त में होगी JEE एडवांस तारीख का ऐलान जल्द। सीबीएसई बोर्ड परीक्षा की तारीख भी जल्द घोषित की जाएगी। कोरोना वायरस की रोकथाम के मद्देनज़र देश भर में लॉकडाउन जारी है। इसकी वजह से इंजीनियरिंग और मेडिकल में एडमिशन के लिए होने वाली एंट्रेंस एग्ज़ाम भी स्थगित कर दी गई है। लेकिन अब JEE मेन 18 से 23 जुलाई के बीच आयोजित की जाएगी। वहीं 26 जुलाई को NEET की परीक्षा होगी। केंद्रीय शिक्षा मंत्री रमेश पोखरियाल निशंक ने पेरेंट्स और स्टूडेंट्स के साथ हुए लाइव संवाद वेबिनार के जरिए परीक्षा की नई तारीखों का ऐलान किया। इस बार ने NEET की परी NEET के लिए इस परीक्षा के लिए 16 से 7 लाख उम्मीदवारों ने आवेदन किया। स्टूडेंट्स के सवालों का दिया जवाब। मानव संसाधन विकास मंत्री रमेश पोखरियाल ने मंगलवार दोपहर बजे देश भर के छात्रों से वेबिनार के जरिए सीधा संवाद कर JEE मेन और NEET की परीक्षा की तारीखों की घोषणा की, जिसके बाद अब 18 से 23 जुलाई के बीच JEE मेन आयोजित की जाएगी। वहीं 26 जुलाई को NEET और JEE एडवांस अगस्त में आयोजित होगी। हालाँकि अभी एडवांस की तारीख का ऐलान नहीं किया गया है। केंद्रीय मंत्री ने यह भी बताया कि मौजूदा हालात को ध्यान में रखते हुए जल्द ही cbse बोर्ड परीक्षा की नई तारीखों की भी जल्दी घोषित घोषित की जाएगी। पहले भी कर चुके हैं संवाद। JEE के मेन एडमिट कार्ड के बारे में केंद्रीय मानव संसाधन विकास मंत्री ने कहा है कि इस परीक्षा से चौदह दिन पहले एडमिट कार्ड जारी किए जाएँगे। यह दूसरी बार था जब मानव संसाधन विकास मंत्री छात्रों से सीधा संवाद किया। इससे पहले हुई संवाद में वह पेरेंट्स और स्टूडेंट्स के अलावा शिक्षक और विशेष से विशेषज्ञ से भी जुड़ चुके थे। फ्रेंड्स, वीडियो अच्छी लगे तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। आपको बता दिया है JEE और NEET का एग्ज़ाम के बारे में। Thank you, धन्यवाद।